दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगाऊं अगे बढ़ें कुछ आखों की बीमारियों की बात करें आखों की बीमारियां हैं जैसे कम दिखाई देता है धुदला दिखाई देता है चश्मा चड़ गया है रात में नहीं दिखाई देता किसी को किसी को दिन में नहीं दिखाई देता किसी किसी को रंगों का अंतर पता नहीं चलता Color Blindness, Night Blindness, Day Blindness ये सब बीमारिया, Myopia इन सब बीमारियों की बहुत अच्छी दवा है देशी गाय की बाची का ताजा मूत्र एक-एक बूंद आँख में डालो देशी गाय की बाची का ताजा मूत्र एक-एक बूंद आँख में डालो देशी गाय की बाची का ताजा मूत्र एक-एक बूंद आँख में डालो आँखों की हर बीमारी में बहुत लावकरी मैंने देखा लोगों के चश्में उतर गए मोतिया बिंद गल गया, काला पानी, ग्लूकोमा ठीक हो जाता एक बहुत खराब बीमारी है आँखों में रेटिनल डिटेच्मेंट ये जो रेटिना है ना आँख का परदा, ये खिच जाए तो इसकी दुनिया में कोई इलाज नहीं है, अमेरिका में भी नहीं है लेकिन देशी गाय के बाची का मूत्र डालो इलाज हो जाता हमने देखा है देशी गाय की बाची के मूत्र से आँखों का कैंसर ठीक हो जाता आँखों का कैंसर इतनी बढ़िया दवा भगवान ने दी है, टैक्स फ्री, कॉस्ट फ्री साइड इफेक्ट नहीं है, एक्सपाइरी डेट नहीं कोई गाउं गाउं गली गली उपलब दे जहाँ गाय वहाँ बाची वहां मूत्र बस आपको डबा भरनाएं जब बाची मूत्र दे, डबा भरलो शीशी में बरके रखो ताजा ताजा रोज का बहुत अच्छा है और कान की कोई भीमारी है जैसे कान बहता है कान में मबाद निकलता है कान में हर समय आवाज आती है फिर कान में फोड़े फुंसी हो जाते हैं इसकी बहुत अच्छी दवा है देशी गाये का मूत्र डाल दो कान में एक एक बॉन्ठीक कर दे एक हमारे घर में एलो विरा होता है हम लोग गवार पाठा कहते हैं कोई लोग घरत कुमारी कहते हैं अंग्रेजी में एलो विरा एलो विरा का पत्ता है न उसको काट कर उसको छी लो और उसको ऐसे लटकाओ तो रस निकलता है वो रस कान में डाल दो वो भी कान की बीमारिया ठीक कर देती